मैंने खुद ऐसे ऐसे लोगों को ठीक होते देखा इस छोटे से चमत्कारिक सीतोपलादी चूर्ण से, जिनको बहुत ज़्यादा खांसी रहती हो, बलगम बहुत ज़्यादा रहता हो और बलगम निकलता ना हो या श्वास का दौरा आता हो, जो नाक कान गले की शिकायत है, थायराइड की दिक्कत है, गला बैठता हो, गले में बहुत खराश रहती हो, बहुत ज़्यादा साइनस की दिक्कत हो, बहुत ज़्यादा जो है लंग्स में इन्फेक्शन हो रहा हो, खांसी किसी दवाई से ठीक ना हो रही हो, इस दवाई से बहुत अच्छा लाभ मिलता है।
हम्म। अगर वो गलत समय पर फल खाएँगे तो क्या कफ बढ़ सकता है? क्योंकि फल होते हैं ठंडे।
हम
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Himanshu Bhatt. दी health शो में आज हम Dr Deepak Kumar जी से जानेंगे कफ और खांसी को घरेलू नुस्खों से और आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से कैसे आप घर पर ही आसानी से ठीक कर सकते हैं। सर, आपको मेरा प्रणाम।
प्रणाम भगवान।
सर, हम देखते हैं ना, जब मौसम बदलता है तो कफ और खांसी की समस्या बहुत तेजी से बढ़ती है और खासकर की जब गर्मियों से सर्दियों का मौसम आने वाला होता है तो बहुत से लोगों को, बहुत से नहीं, ज्यादातर लोगों को कफ की समस्या होती है। तो हम ये नहीं जानेंगे कि क्यों कफ बनता है, क्योंकि कफ का कारण और कितने प्रकार का होता है और खांसी, वो सब हम पिछली वीडियो में जान चुके हैं जहां हमने डिटेल में जाना था। लेकिन आप ये बताइए कि कफ के और खांसी के कौन-कौन से घरेलू नुस्खे हो सकते हैं?
हिमांशु जी, कुछ नुस्खे आपको मैं आज ऐसे बताता हूँ जिनको एक बार के प्रयोग से हमको चमत्कार दिखता है।
जी।
अक्सर यह प्रयोग मेरे बाबा जी बहुत करते थे।
जी।
हमेशा वो सर्दियों में गुनगुना पानी पीते थे।
हम्म।
जो व्यक्ति गुनगुना पानी का सेवन करे उसको कफ एंड कोल्ड किसी कीमत पर नहीं सताएगा। दूसरा, आज के समय में धूल पोल्यूशन बहुत तेजी से बढ़ रहा है।
हम्म।
यदि हम ऐसे समय में गर्म पानी की भाप लें तो बहुत लाभ मिलता है। और बहुत से लोग पंखा या एसी चला करके भाप लेते हैं जो कि नुकसानदायक है। तरीका ये है कि हम जब भाप ले रहे हों तो हमारा मुंह ढका हुआ हो, तौलिए से हम उसको ढक लें और ढकने के बाद भाप को लें, मुंह से लें, नाक से निकालें, नाक से लें, मुंह से निकालें।
जी। हम्म।
तो धीरे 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 हमारी नाक से लेकर लंग्स तक जो भी कोई इन्फेक्शन होगा उसमें आराम मिलेगा और कफ हमारा इजीली बाहर निकलेगा।
हम्म।
भाप में यदि हम दो तीन पत्ते तुलसी और दो तीन पत्ते पुदीने के डाल दें तो बहुत ज़्यादा अच्छा।
हम्म।
और यदि हमको और इसका ज़्यादा लाभ लेना है तो थोड़ी सी इसमें अजवाइन डाल दें।
अच्छा।
तो अजवाइन में वोलाटाइल तेल होता है, तुलसी में भी वोलाटाइल तेल है, पुदीने में भी वोलाटाइल तेल है, जो कि उड़ करके हमारी नाक के थ्रू अंदर हमारे शरीर में जाता है और किसी भी प्रकार का रेस्पिरेटरी सिस्टम में इन्फेक्शन होगा उसको दूर करने लगता है।
अच्छा, मतलब मैंने पहली बार सुना है कि अजवाइन कफ और खांसी में फायदेमंद है।
बहुत बहुत ज़्यादा फायदा देती है। इसको एक बार, सिर्फ एक बार इसको करके देखें।
हम्म।
दूसरा, यदि हम गर्म पानी पीते हैं उसमें दो काली मिर्च, और थोड़ी सी एक लौंग डाल लें और चुटकी भर अदरक का रस डाल लें, थोड़ा सा कूट करके अदरक वैसी डाल दें और दो तीन पत्ते तुलसी के मिला करके उसको उबाल लें और चाय की तरह यदि हम पिए, स्वाद के लिए उसमें हम गुड़ डाल दें, हमको बहुत लाभ मिलता है।
हम्म।
और एक प्रयोग जो बाबा जी जिसका मैंने अभी बताया था कि अक्सर प्रयोग करते थे गट्टे का, गट्टा यानी कि गुड़।
गुड़।
गुड़ लिया, उसको कटोरी में डाला और उसमें आधी चम्मच घी डाल लिया, जितना हमें गुड़ खाना हो उतना उसमें डाल लिया।
हम्म।
हल्की आंच पर उसको गर्म करा तो गुड़ पिघल जाता है। और घी को मिक्स करके यदि आप गरम गरम पिएंगे, किसी को साइनस की दिक्कत हो, बहुत जुकाम रहता हो या माइग्रेन की बहुत ज़्यादा शिकायत हो, उसको इस प्रयोग से बहुत लाभ मिलता है।
लेकिन गुड़ शुद्ध होना चाहिए, वरना फिर वो डायबिटीज में प्रॉब्लम आएगी आपकी।
गुड़ शुद्ध होना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति डायबिटीज है तो वो मीठे को ना ले, उसके लिए और भी बहुत से प्रयोग हैं, जैसे मैंने अभी भाप का बताया।
हम्म। हाँ।
दूसरा, एक चम्मच गाय का देसी घी, एक चम्मच हल्दी, उसमें तीन चार काली मिर्च और थोड़ी मात्रा में दो तीन पत्ते तुलसी के डाल दें। सूखा तुलसी का अगर पत्ता हो तो उसको डाल दें। इसका छोंक लगा करके गरम गरम दूध में हम भिगोएं और उस गरम गरम दूध को सेवन करें, पी लें। ये प्रयोग करें रात को सोते समय। उसके बाद बिल्कुल अपना लिहाफ ओढ़े और पर के सो जाएं। दस पंद्रह मिनट तक लिहाफ को ना उतारें, पसीना आएगा, बुखार की शिकायत हो, जुकाम की शिकायत हो या साइनस की दिक्कत हो। कभी कभी आपने देखा होगा फेफड़ों में या छाती में कफ बहुत जम जाता है, नाक में कफ बहुत जम जाता है, निकलता नहीं।
हम्म।
इस प्रयोग से बहुत ज़्यादा एक ही दिन में लाभ मिलने लगता है।
हम्म।
और बहुत से जैसे प्रयोग हैं, हमको चाय, अगर हम चाय पीने के शौकीन हैं तो चाय में हमको दो तीन पत्ते तुलसी और थोड़ा सा अदरक, इसको उबाल करके सेवन करें तो हमको बहुत लाभ मिलता है।
हम्म।
एक प्रयोग जो मैं लोगों को सबको अक्सर कहता हूं, यदि हम घर में इसको ग्राइंड करके बनाएं, आयुर्वेद का सबसे प्रसिद्ध चूर्ण है सीतोपलादी।
हम्म।
और मैं ये कहता हूं कि आप इसको खुद बनाओ, बनाने में कुछ नहीं है। बहुत से लोग मार्केट से लेते हैं, उसमें जो बंसलोचन है, दालचीनी है, लोग नहीं डालते, अच्छी क्वालिटी की नहीं डालते, दालचीनी की जगह तज डाल दी। और बंसलोचन दो तरह का है, एक असली बंसलोचन वो सोलह सत्रह सौ रुपये किलो है, और जो नकली बंसलोचन के नाम से कैल्शियम सिलिकेट आता है वो मात्र सवा सौ डेढ़ सौ रुपये किलो है।
जी।
अक्सर लोग उसको ही प्रयोग करते हैं, तो लाभ वो इसीलिए नहीं मिल पाता। सीतोपलादी, सी यानी कि मिश्री, धागे वाली मिश्री ले लें या कुंजा मिश्री ले लें, तो यानी कि तवासीर बंसलोचन, पे यानी कि पीपली, मसाले में जो प्रयोग होती है, सी तो पे ला ला यानी कि छोटी इलायची, दी यानी कि दालचीनी, सोलह, आठ, चार, दो, एक, ये इसका रेशो है।
हम्म। छोटी इलायची। हम्म।
ये सीतोपलादी चूर्ण का फार्मूला है। मैं सभी को ये कहूँगा कि सभी लोग मार्केट से अच्छा सामान लें और इसको मिक्सी में ग्राइंड करके रखें और इसको बनाएं।
हम्म।
तो यह चूर्ण जो है सीतोपलादी चूर्ण वाकई में किसी चमत्कार से कम नहीं है। मैंने खुद ऐसे ऐसे लोगों को ठीक होते देखा इस छोटे से चमत्कारिक सीतोपलादी चूर्ण से, जिनको बहुत ज़्यादा खांसी रहती हो, बलगम बहुत ज़्यादा रहता हो और बलगम निकलता ना हो या श्वास का दौरा आता हो। आपने देखा होगा कभी-कभी अस्थमेटिक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, उसमें भी यह सीतोपलादी चूर्ण बहुत अच्छा लाभ करती है।
जी।
तो हमको यदि सीतो किसी के घर में खांसी जुकाम या बच्चे हैं उनको खांसी जुकाम नजला हो रहा है, तो ऐसे लोग सीतोपलादी चूर्ण को या तो किसी प्रमाणिक फार्मेसी से लें या खुद बनाएं और उसको प्रयोग में दें।
हम्म।
बच्चों के लिए डोज अलग है और बड़ों के लिए डोज अलग है।
सर ये सीतोपलादी चूर्ण क्या आप भी बनाते हैं?
बिल्कुल, मैं भी बनाता हूँ और ये बहुत ही अच्छा चूर्ण है। मैं अपने चिकित्सक प्रयोग में जो नाक कान गले की शिकायत है, थायराइड की दिक्कत है, गला बैठता हो, गले में बहुत खराश रहती हो, बहुत ज़्यादा साइनस की दिक्कत हो, बहुत ज़्यादा जो है लंग्स में इन्फेक्शन हो रहा हो, खांसी किसी दवाई से ठीक ना हो रही हो, इस दवाई से बहुत अच्छा लाभ मिलता है।
हम्म। सर जैसे आपने कहा ना कि मार्केट में सीतोपलादी चूर्ण में बहुत मिलावट है, तो हम कैसे मान लें कि आप बनाते हैं कि आपकी फार्मेसी में मिलने वाला शुद्ध होगा?
क्योंकि मैं सभी सामान बाजार से लेकर के खुद ही इसको बनाता हूँ और मैं इसका फार्मूला बता रहा हूँ, इसको कोई भी अपने घर में बना सकता है।
अच्छा। बना सकता है।
जी। और एक आपको चमत्कारिक फार्मूला ऐसा बता रहा हूँ, मैंने खुद इसको कई लोगों को प्रयोग करके देखा कि किसी व्यक्ति की यदि खांसी ठीक ना हो रही हो तो वह घर में ही रबड़ी बनाए।
अच्छा, रबड़ी।
जी, रबड़ी। यदि कोई डायबिटिक है तो उसमें मीठा ना डाले, दूध को हल्की आंच पर पकाता रहे और जो उसकी मलाई बनती रहे उसको किनारे पर चढ़ाता रहे, तो धीरे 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 उसकी जो है रबड़ी बन जाती है।
हम्म।
और रबड़ी बनने से पहले इसमें हम थोड़ी सी छोटी इलायची के बीज कूट कर डाल दें।
हम्म।
एक बार के प्रयोग से ही हमको खांसी में लाभ मिलने लगता है। किसी को बहुत ज़्यादा कफ की शिकायत हो उसको भी इस प्रयोग से बहुत लाभ मिलता है।
मिल मिलता है। सर मैंने सुना है कि लहसुन कफ और खांसी में फायदेमंद है, क्या ये बात सही है?
जी। लहसुन हमारे गले के लिए, कोलेस्ट्रॉल के लिए, हार्ट के लिए बहुत अच्छी चीज़ है।
हम्म।
लहसुन में सिर्फ एक कमी है कि वो बास मारता है, अदरवाइज लहसुन गुणों की खान है।
बास मारता है। हम्म।
लहसुन से कोलेस्ट्रॉल बहुत अच्छा लाभ मिलता है। और मैंने एक बात अक्सर और कहता हूं, मैंने पहले भी कहा था, जिस व्यक्ति को सर्वाइकल की दिक्कत हो या सियाटिका की दिक्कत हो या उसका कफ बहुत बड़ा हुआ हो, हम एक से दो फली या शरीर के हिसाब से सुबह प्रातःकाल गुनगुने पानी से निगल लें तो दर्द में तो लाभ मिलता ही है, हमारा लिपिड प्रोफाइल बिल्कुल बैलेंस होने लगता है, कफ बिगड़ा हो उसमें भी बहुत लाभ देता है।
हम्म। सर, जिन लोगों को कफ की समस्या है, कफ और खांसी की, खासकर कि कोरोना के बाद कफ और खांसी बहुत लंबे लंबे समय तक लोगों की चल रही है। कई लोग तो ऐसे हैं जिनको 2020 से लेकर अब तक कफ की समस्या है, और लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या खाएं क्या ना खाएं। तो इसमें सबसे पहले आपसे पूछना चाहूंगा, जिन लोगों को कफ है, अगर वो गलत समय पर फल खाएंगे तो क्या कफ बढ़ सकता है, क्योंकि फल होते हैं ठंडे।
हमको शाम के बाद कफ नहीं, फल नहीं लेने चाहिए।
जी।
दूसरा, कफ बनाने वाले जैसे केला है उसका प्रयोग नहीं करना चाहिए।
जी।
और बहुत खट्टे फल जैसे कि बहुत खट्टी मौसमी हो गई या संतरा हो गया, ऐसे बहुत खट्टे फलों से भी बचना चाहिए।
हम्म।
एकदम से हमारा गला अफेक्टेड होने लगता है।
जी।
तो हमको ऐसे फल खाएं जो बहुत खट्टे ना हो, हमको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। और इनका सबसे अच्छा समय दोपहर बाद या दोपहर तक है, हमको उनको प्रयोग करना चाहिए।
जी।
रात्रि में ऐसी चीजों से बचना चाहिए। और एक बात आपने देखा होगा, आज के समय में तरबूज बहुत बारह महीने उपलब्ध है।
हम्म।
लोग इसको सर्दियों में सेवन करते हैं तभी उनको ये नुकसान होता है। तो कफ तो बढ़ता ही है, शरीर में हमारे दर्द भी बढ़ता है।
हम्म।
और खांसी जुकाम के लिए एक छोटा सा प्रयोग और बता रहा हूँ। शहद जितना हमको लेना हो एक चम्मच ले लें, उसमें दो से तीन बूंद अदरक के रस की मिलाकर वैसे ही चाट लें तो हमको बहुत लाभ मिलता है।
मिलता है इसमें।
कभी-कभी किसी इन्फेक्शन के कारण हमारे को बुखार आने की स्थिति बन जाए तो हम एक चम्मच शहद, एक चम्मच अदरक का रस और एक चम्मच तुलसी का रस, तीनों को मिलाकर इसको सेवन करें और लिहाफ ओढ़ कर लेट जाएं। आप देखेंगे कि एक घंटे के अंदर ही वह बुखार उतर करके हमारा शरीर नॉर्मल अवस्था की ओर जाने लगता है।
जी।
और जो कफ है हमारा पतला होकर के निकलता है, खांसी के थ्रू आएगा या वैसे भी आए तो निकल करके खांसी और जुकाम दोनों से हमको निजात मिल जाती है।
जी। सर, जैसा कि आपने कहा था कि अगर कोई चाय पीने का शौकीन है, वैसे तो आप हर वीडियो में कहते हैं कि चाय कोशिश करें ना ही पिएं, लेकिन अगर कोई चाय पीने का शौकीन है तो उसमें अदरक, काली मिर्च ये डाल सकते हैं। लेकिन सर, हमने सुना है कि कफ बढ़ता है दूध से, तो क्या दूध का उपयोग छोड़ देना चाहिए जब तक आपको कफ की समस्या है?
यदि कफ की समस्या है और आपको दूध पीना है तो आप उसमें एक चम्मच हल्दी मिला करके सेवन करो, आपका कफ नहीं बढ़ेगा।
हम्म। अच्छा, हल्दी भी प्योर होनी चाहिए, आजकल तो कलर वाली मिलती है मार्केट में।
हल्दी कलर वाली, अब केमिकल बेस हर चीज़ आ गई, क्या कर सकते हैं?
हाँ।
हमको जो चीज़ उपलब्ध हो उसी से गुजारा करना है। जैसे कि हम लोग पूजा करते हैं, भगवान को वस्त्र चढ़ाने हैं, वस्त्र नहीं है जनेऊ चढ़ा देते हैं, जनेऊ नहीं है कलावा चढ़ा देते हैं, तो जुगाड़ तो करते ही हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो जो हमको मार्केट में उपलब्ध है उसमें कोशिश करनी चाहिए कि अच्छी से अच्छी चीज़ हम सेवन करें।
जी। सर एक लास्ट क्वेश्चन कि लोग दही के शौकीन हैं, क्या सुबह के समय और रात के समय दही खाने से कफ बढ़ सकता है?
दही से कफ तो बढ़ता है, लेकिन रात्रि में जिनको कफ नहीं भी है उनको दही का सेवन नहीं करना चाहिए। आयुर्वेद में रात्रिकालीन दही का निषेध है और जिनको कफ की टेंडेंसी है उनको दही का सेवन नहीं करना चाहिए।
हम्म। जी, तो नुकसान ही रहेगा उसका।
जी,
और एक चीज और जानना चाहूंगा सर, इसमें बहुत से लोग कफ के लिए, कफ को ठीक करने के लिए ना केमिकल वाली दवाइयां खाते हैं। तो मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊं तो मेरे को जब भी कफ की समस्या हुई है तो मेरे को दवाई खा के आराम नहीं हुआ है। उस दवाई को खा के ऐसा हुआ है कि कफ सूख गया है और और ज्यादा जम गया है और फिर वो लंबे समय तक खिंचता है। तो क्या ये ऐसा सबके साथ होता है या मेरे ही साथ हुआ है?
ये होता तो सबके साथ है, लेकिन हम उस बीमारी को झेलते रहते हैं, शेयर नहीं करते।
हम्म।
हमको अपनी इम्यूनिटी पावर उस बीमारी के लायक बनानी चाहिए। मैं आपको एक छोटा सा प्रयोग बता रहा हूँ।
हम्म।
ज्वर, जुकाम और पावना, इनका एक उपाय, लंघन दीजिए तान के कभी ना वापस आए। ये अवध में एक बहुत प्रचलित मुहावरा कथा, ये दोहा है।
हम्म।
ज्वर यानी कि बुखार, ज्वर जुकाम, जुकाम यानी कि कफ इत्यादि, और पावना यानी कि खांसी। यदि हमको खांसी, जुकाम, बुखार हो तो इनका एक उपाय आपको बता रहा हूं, लंघन दीजिए तान के। हमको पूरा उपवास करना चाहिए।
फास्टिंग।
हमको बिल्कुल बहुत भूख लगे तो बहुत सुपाच्य भोजन करें, गुनगुने पानी का सेवन करें, गुनगुने पानी में थोड़ा सा नींबू निचोड़ के ले लें तो हमको इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी और कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा।
हम्म।
जैसे आपने कहा एलोपैथिक दवाई या कोई और दवाई लेने के बाद आपका कफ शुष्क हो जाता है, सूख जाता है, इस प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी।
हाँ।
और यदि हम चाय के रूप में, जरूरी थोड़ी कि चाय के हम पत्ती डालें, हम पानी में अदरक, काली मिर्च, मुलैठी, जो हमको अच्छी लगे, तुलसी, इनको डाल करके गरम गरम चाय को, पानी को पिएं और उसमें स्वाद के हिसाब से गुड़ डाल लें तो हमको फायदा देगा, हमको इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी और हमारी जो चाय की तलब है वो धीरे धीरे शांत हो जाएगी।
हाँ। हम्म। जी, तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने खांसी और कफ के ऐसे ऐसे नुस्खे हमें बताएँ जिससे हम आसानी से घर पर खांसी को ठीक कर सकते हैं।
धन्यवाद।
तो उम्मीद करते हैं खांसी और कफ को दूर करने के सर के द्वारा बताए गए ये घरेलू नुस्खे आपके बहुत काम आएंगे आपकी खांसी को ठीक करने में। कोई भी क्वेश्चन हो आपके किसी भी बीमारी से जुड़े, नीचे कमेंट सेक्शन में आप कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा सर के माध्यम से, अलग अलग डॉक्टर के माध्यम से आपकी बीमारियों का आयुर्वेदिक उपचार, आयुर्वेदिक औषधियां, जड़ी बूटियों के बारे में आपको पूरी जानकारी दी जाए ताकि आप इसका प्रॉपर health बेनिफिट ले सकें। अगर आप सर से कांटेक्ट करना चाहते हैं तो सर की कॉन्टैक्ट डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में आपको मिल जाएगी, जहां से आप सर से कांटेक्ट भी कर सकते हैं। धन्यवाद। धन्यवाद सर।